गाउं में चाउमिन का चलन अभी अच्छे से नहीं आया था, लेकिन सुरेश शहर से चाउमिन बनाना सीख कर गाउं में ठेला लगाता है। जड़ा एक प्लेट चाउमिन तो देना, सुरेश उसे चाउमिन देता है, उसे चाउमिन खाता देख गाउं वाले भी उससे चाउमिन ले लेते हैं और खाने लगते हैं। भीड लगी है, लगता है जगडा हो गया है गाउं में। चलू मैं अभी तो मज़े ले लू। अरे काहे इतनी भीड लगी है यहाँ, लड़ाए हो गई है क्या। अरे साहुकर सहाब, ना ना कोई लड़ाए ना हुई है, यह तो सुरेस की दुकान है चाउमिन की, हम लोग चाउमिन खाने आए हैं, आप भी खाए हैं ना। साहुकर चाउमिन खाता है और सुरेश की तरफ देखता है, जो सारे दिन के पैसे गिन रहा होता है। कैसे जरुरत नहीं थी साहुकर जी, इतना मोटा ब्याज कहां से भरते। साहुकर को अब सुरेश की दुकान को हडपने की लालच आ जाती है। अब साहुकर घर आ जाता है और अपनी बीवी को सारी बात बताता है। हान जी, ये तो मैंने भी सुना है कि सुरेश के हाथ की चाउमिन नहीं खाई तो कुछ नहीं खाया। साहुकर और उसकी बीवी अब रोज चुपके से सुरेश की घर जाते हैं और खिरकी से उसे चाउमिन बनाते देखते। अब क्या था, दोनों को चाउमिन बनाना आ जाता है, फिर एक रोज। और सुरेंद्र, तुझे साहुकार नी ने बुलाया था, बोल रही थी के बेटे के जनम दिन में दस किलो चाउमिन का आडर देना है, बना दोगे ना। अरे हाँ हाँ साहुकार जी, मैं जरूर बना दूँगा, कब देना है घर में दस किलो चाउमिन? अरे वह तो तो घर आकर बता कर लेना, मैं नहीं बता पाऊंगा। ठीक है, शाम को काम निप्टा कर आ जाता हूँ। सुरेश साहुकार के घर जाता है, लेकिन वहाँ मिया वीवी मिलकर उसे बंदक बना लेते हैं। अरे, मुझे क्यों बांध रखा है, मुझे छोड़ दो। साहुकार एक आदमी को सुरेश की निगरानी में लगा देता है, और वहाँ से चला जाता है, अगली दिन। अरे, साहुकार जी, आप कबसे चाओ मिन बेचने लगे और अपना ये सुरेश कहां गया। और वो तो शहर गया है, उसका कोई काम निकल आया था, बोल रहा था कि जब तक वो न आये, तब तक मैं ही उसके ठेले का काम कर दूँ। फैसे भी तो बहुत धाल ले रखे थे उसने, लगता है करजा भने के डर से भाग गया है। अरे पर वो तो बोल रहा था कि उसने सारा करजा उतार दिया है, और वो क्यों भागेगा, इतना तो कमा रहा था। अरे मुझे क्या पता, अरे चाउमिन खाना है तो बोलो नहीं तो भाग यांसे। अरे हाँ हाँ दे दो दे दो, अब तो चाउमिन खाना पूरे गाउं के लोगों के लिए आदत ही बन गया है, ना खाओ तो नीन ना है। तो लो और निकालो पचास उरुपे। पचास रुपे क्यों? सुरेंद्र तो दस रुपे मैं देता था। अरे वो पागल था, मैं थोड़ी ना हूँ। गाम वाले, जिनको चाउमिन की लत लग गई थी, वो करते भी क्या। दे दो, अरे ये लो पचास रुपे। लेकिन फिर साहुकार उन लोगों को प्लेट में थोड़ी सी चाउमिन रख देता है। अरे ये क्या? पैसे पाच गुना ज्यादा और चाउमिन बस इतनी सी। अरे साहुकार सहाब भगवान से तो डरो। बस फिर क्या था? साहुकार की मन मर्जी चलने लग जाती है और गाउवाले करते भी क्या? एक रोज मुझे तो लगता है कि सुरेश को साहुकार ने मार डाला होगा क्योंकि उसका काम इतना अच्छे चल रहा था पिर वो क्यों जाता? और वो भी साहुकार की हवाले दुकान करके ना अबाबो ना अगले रोज भागेबान देखो तो सरा इस रेश भी ना कितना पागल था जिस काम से वो ज्यादा पैसे बना सकता था उससे इतने कम पैसे चाप रहा था पचास रुपे प्लेट में भी गाउवाले खूब खा रहे हैं चाहुमिन हाँ जी और जितने में वो लोगों को दस प्लेट खिलाता था भर भर कर हम लोग उतने में बीस प्लेट बना रहे हैं क्यों जी वही सुरेश रोज भगवान से मांगता कि बस एक बार वो किसी तरह वहाँ से निकलने में कामयाब हो जाए लेकिन उसकी हर कोशिश नाखा मयाब होती फिर एक दिन अर भागवान ऐसा कुछ करो कि चाहुमिन बनाने का खर्चा आधा हो जाए जिससे हम लोगों को और मनाफा हो ना जी मुझे तो कोई तरकीब ना सूच रहे मारा सुनो एक काम करता है चाहुमिन बनाने में जो सबजी लगती है वो मंडी में लेने तुम देर राज चली जाना तब तक वो सारी सड़ी गली सबजी जो दुकांदर वहीं फेक जाते हैं वो उटा कर ले आना फ्री में अरे वाजीवा आप तो बहुत समझदार हैं जी बीवी वैसा ही करती है लेकिन अब लोग चाहमिन खाते तो मूँ बना कर फिर एक बार अरे राम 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 ये पेट में दर्द का है हो रहा है हाई रे हाई मेरा भी पेट दर्द के मारे फटा जा रहा है सभी को शक हो जाता है कि उन लोगों को चाहमिन खाने से ही ये बिमारी हो गई है वहीं दोसरी तरफ जो आदमी सुरेश की निगरानी कर रहा था वो सो रहा होता है और मौका देखकर सुरेश वहां से भाग जाता है सुरेश गाउं वालों के पास जाकर उन्हें सब कुछ बता देता है बस अब क्या था साहुकार के घर पुलिस पहुच जाती है चलो तुमने गाउं के लोगों को खराब सबजी वाली चाहमिन खिला कर बिमार किया और सुरेश को बंदक बनाया साहुकार को पुलिस ले जाती है और फिर अगले दिन से सुरेश का ठेला गाउं के बाजार में लग जाता है जहां अब पहले से ज्यादा भीड होती है